भारत ने यूक्रेन से अपने लोगों को निकालने का प्रयास तेज कर दिया है। रोमानिया से भारत का पहला विमान भरने को तैयार है। सड़क के रास्ते यूक्रेन रोमानिया सीमा पर पहुँचे भारतीय नागरिक को बुखारेस्ट ले जाया जाएगा। एयर इंडिया की दो विमानें शनिवार को बुखारेस्ट से दो अन्य विमानें हंगरी से उड़ान भरेंगी। 470 भारतीय रोमानिया में प्रवेश कर गए हैं। यूक्रेन में भारतीय दूतावास ने भारतीयों को सलाह दी है कि भारतीय ध्वज का प्रिंट निकालकर वाहनों पर चिपका ले। एक तस्वीर भी सामने आ गई है जहां 20 से 25 भारतीय छात्र अपने वतन वापसी को लेकर काफी खुश है और अपनी खुशी को जाहिर कर रहे हैं। वैसे भारतीय छात्रों की वतन वापसी की तैयारी कल से शुरू हो गई थी, जब विदेश मंत्रालय ने जानकारी दी कि पोलैंड और हंगरी के रास्ते सभी को बाहर निकाला जाएगा। बताया जा रहा है कि यूक्रेन में अभी बीस हजार से ज़्यादा भारतीय फंसे हुए हैं। इस लिस्ट में कई तो वो छात्र हैं जो वहां रहकर पढ़ने गए थे। कुछ तस्वीरें भी सामने आई है जहां पर मेडिकल के छात्र बंकरों में छिपने को मजबूर है। इसी वजह से भारत सरकार की तरफ से रेस्क्यू मिशन को तेज कर दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी पुतिन को फोन कर बातचीत के दौरान ये मुद्दा उठाया था। उन्होंने कहा था कि यूक्रेन में फंसे भारतीयों की सुरक्षा उनकी सरकार के लिए सबसे बड़ी प्राथमिकता है। अब तक उस बातचीत में आज रेस्क्यू का काम शुरू कर दिया गया है। छात्रों की पहली खेप रवाना कर दी गई है। कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में इस मिशन में और ज़्यादा तेजी आने वाली है। विदेश मंत्रालय ने भी आश्वासन दिया है कि सभी फंसे भारतीयों को सफल वतन वापसी कराई जाएगी। रूस यूक्रेन की वर्तमान स्थिति की बात करें तो तनाव चरम पर चल रहा है। रूसी सेना अब यूक्रेन की राजधानी के बेहद करीब आ गई है। इस बढ़ते खतरे को देखते हुए दोनों ही सीमा पर अब बातचीत के टेबल पर आने की बात कही जा रही है। बताया गया है कि रूस की तरफ से बातचीत के लिए एक प्रतिनिधि मंडल भेजा जाएगा। ऐसे में युद्ध समाप्त को लेकर आने वाले दिनों में महत्वपूर्ण पहल की जा सकती है। अब बिहार सरकार भी यूक्रेन में फंसे भारतीयों को लाने का काम तेज कर दिया गया है। पहली खेप वहां से रवाना हो चुकी है। यूक्रेन में करीब बीस हजार भारतीय लोग फंसे हैं और तरह-तरह के वीडियो वहां से भेज रहे हैं और मदद की गुहार लगा रहे हैं। कहा जा रहा है कि अपने देश का झंडा गाड़ी पर लगाकर निकले। कई भारतीयों ने अपना वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर शेयर किया, जो अब वायरल हो रहा है। वो लोग मदद की गुहार लगा रहे हैं। Bureau report, live Bihar.
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।